जयपुर में भाजपा और कांग्रेस के विधायक आमने सामने हो गए हैं। भाजपा के बवाली बाबा के नाम से मशहूर बालमुकुंद आचार्य और कांग्रेस के रफीक खान। दरअसल मामला हटवाड़ा बाजार से जुड़ा हुआ है, जहाँ पर जो व्यापारी दुकानें लगाते हैं छुटकर, उनकी दुकानें हटा दी गई थी। जो थड़ी थैली लगाते हैं उनकी दुकानों पर कार्रवाई हुई और उसके बाद मौके पर आदर्श नगर विधायक रफीक खान साहब पहुँचते हैं और उस पूरे घटनाक्रम के बाद रफीक खान साहब एक बड़ा आरोप लगाते हैं। वो आरोप उन्हीं के मुँह से सुनते हैं। बालमुकुंद आचार्य को लेकर आप बहुत बड़ा आरोप लगा रहे हैं, क्या आरोप है?
देखिए, कल जिस तरीके से हटवाड़े के ऊपर कार्रवाई की, स्ट्रीट वेंडर के ऊपर, थड़ियों के ऊपर, गरीब आदमी का चालान दस हजार रुपए का, थड़ी का चालान दस हजार रुपए का, इनका विनाश काले विपरीत बुद्धि, इनका दिमाग संतुलन में नहीं है। ये दस दस हजार रुपए के चालान नगर निगम अगर थड़ी और स्ट्रीट वेंडर के करने लग जाएँगे तो गरीब आदमी कहाँ जाएगा, किस करवट बैठेगा, ये एक सोचने का विषय है। और मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि बहुत ज़्यादा बातें मैं किसी का जवाब और सवाल नहीं करना चाहता। अगर इतनी इनको फिक्र है तो बजट आ रहा है, शराबबंदी कर दे, कर दे ड्राई स्टेट घोषित। क्यों दुकानों पे चक्कर खाने पड़े इनको? इनको बोलो कि पूरे राजस्थान में शराबबंदी कर दो और हिम्मत है तो करके दिखाओ। कौन जुड़ा हुआ है, किसके संपर्क है, ये बातें मेरे से मत खुलवाओ। सारी दुनिया जानती है। वो कहते हैं कि ये पब्लिक है, सब जानती है। तो इसलिए इन बातों में कोई मतलब नहीं है। सिर्फ इतना ध्यान रखे कि गरीब आदमी को तकलीफ नहीं हो, स्ट्रीट वेंडर को तकलीफ नहीं हो, थड़ी ठेले वाले को तकलीफ नहीं हो, आम आदमी को तकलीफ नहीं हो, ट्रैफिक भी सुचारू रूप से चले, हर आदमी अपनी जगह पे उसको अपनी जगह मिले। स्ट्रीट वेंडर जिनके पास स्ट्रीट वेंडर के लाइसेंस हैं, उनको तो किसी सूरत में तकलीफ नहीं होनी चाहिए। आज सुबह सात आदमी फिर बंद कर दिए, ऐसा कतई नहीं चलेगा। थड़ी ठेले वाले, फल वाले, सब्जी वाले, ये हमारे जो जयपुर का जो पुराना कल्चर है, पुरानी शहर है, उसके अंदर ये काफ़ी 40-50 सालों से इनकी जगह बनती आई है और ये चलते आए हैं। ट्रैफिक की समस्या को लेकर के उनको ऑर्गेनाइज किया जा सकता है। किसी को हटाना और किसी को बेरोजगार कर देना, ये हमारा लक्ष्य नहीं है। और मैं सरकार के कारिंदों से भी कहता हूं और मुख्यमंत्री को भी कहता हूं कि इसमें दखल करे। और आप पहले भी उन्होंने दखल किया था तो इनकी कार्रवाई रुकी थी। और मैं फिर कहना चाहता हूं मुख्यमंत्री जी को कि जयपुर शहर को सुचारू रूप से चलने दें। इनके और भी विधायक हैं, कालीचरण जी आठ बार जीते हैं, यहाँ से डिप्टी सीएम भी है, सीएम भी है, दो दो डिप्टी सीएम है, किसी की कोई तकलीफ नहीं है। एक ही आदमी को सबसे ज्यादा तकलीफ क्यों है? तो मैं ये बात कहना चाहता हूं कि अगर शराब की बात पे अगर ये कोई बात करना चाह रहे हैं तो मैं इनको कह रहा हूं कि मुख्यमंत्री इनका, सरकार इनकी, फाइनेंस मिनिस्टर इनका लिख के देवे और मेरे से भी साइन कराए, मैं सपोर्ट करूंगा कि कर देवे राजस्थान को ड्राई स्टेट, बंद कर देवे शराब। ज्यादा ज्यादा बात करने से कुछ नहीं है, शराबबंदी की ओर बढ़े तो सब चीज ठीक हो जाएगी।
हटवाड़ा तो बहाना है, असली निशाना कुछ और है जो आप आरोप लगा रहे हैं वसूली का, ये क्या खेल है?
क्या है कि ये टॉर्चर कर रहे हैं, एक्सटॉर्शन कर रहे हैं आदमी का। कभी किसी दुकान पे पहुंच जाते हैं, कभी किसी दुकान पे पहुंच जाते हैं। ये विधायक का काम नहीं है। विधायक का काम है विधायक अपनी गरिमा के अनुसार अपना काम करे। इनके और भी सीनियर विधायक हैं, उनसे सबक ले, सबक लेके काम करे। ऐसे नहीं कि किसी को एक्सटॉर्शन करने के एंगल से बार बार मैसेज देने लग जाएं। ये सब जानते हैं और ये भी जानते हैं। और मैं तो ये क्लियर आपको बोल रहा हूं कि अगर इनका निशाना कहीं पे निशाए निगाहें कहीं पे निशाना नहीं है तो बोले कि हम शराबबंदी करना चाह रहे हैं, कहे कि हम शराबबंदी करेंगे और कहे मुख्यमंत्री को रिक्वेस्ट करे मैं साथ चलूंगा इनके कि शराबबंदी करो।
एमएलए साहब, ये हटवाड़े के बाजार के बीच थड़ी थैलों के बीच शराब का नाम कहाँ से आया? ये थोड़ा परे लग रहा है।
कल जब मैं गया तो शराब की दुकान तो चार शटर की खुली हुई और उनको हटाया जा रहा है बेचारे गरीब आदमियों को। ऐसा नहीं होना चाहिए। जो स्ट्रीट वेंडर हैं, स्ट्रीट वेंडर, ये जो हटवाड़ा जिसकी कल हम बात कर रहे हैं, वो 40-45 साल से हटवाड़ा लगता आ रहा है। अगले संडे आप जाना और आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप वहां के लगाने वालों से बयान लेना, आपको पता लगेगा कि जब बाल मुकुंद जी पैदा नहीं हुए थे तब से ये हटवाड़ा लग रहा है और उसके अंदर आज इंटरवीन करें। मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में किसी को इंटरवीन करने की जरूरत नहीं है। मैं सक्षम हूँ, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने में भी सक्षम हूँ और गरीब आदमी को संभालने के लिए भी सक्षम हूँ। अगर ये कोई गरीब आदमी के खिलाफ कार्रवाई करेंगे, रफीक खान सड़कों पे मिलेगा।
आप वसूली का आरोप भी लगा रहे हो।
वो मैंने बता दी, कल भी बता दी और मैंने आज भी बता दी बात सारी कि इनका निगाहें कहीं पे है, निशाना कहीं पे है।
एक्सटॉर्शन की नीयत से जब कोई काम होते हैं तो इसी तरह की कार्रवाइयाँ करने की कोशिश की जाती है। काम करने के लिए प्रशासन है, आपकी सरकार है, आप गरिमापूर्ण काम करो, जो भी काम कराना चाहते हो अधिकारी को बोलो। अधिकारी को इस तरीके से बोलते हैं, अधिकारी इनको जवाब दे रहे हैं कि साहब आप ये मेरे को समझ में नहीं आ रहा किस तरह की शिक्षा दे रहे हैं। बदतमीजी से अधिकारी को बोलते हैं, सीनियर जूनियर का ख्याल नहीं रखते हैं, अपने से डबल उम्र के आदमी को तू तड़ाके से बात करते हैं। इस तरह की बातें एक विधायक को शोभा नहीं देती।
मैंने देखा कि मीट शॉप की दुकानें हैं, उनको बंद कराने के लिए वो सड़कों पर आए थे। उसके बाद अचानक वो शराब की दुकानों पर देर रात धमाका करते हैं।
शराब की दुकानों पे क्यों धमाका करते हैं और किस लिए करते हैं, ये आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूँ, सारी दुनिया जानती है।
नहीं, मैं नहीं जानता, आप बताएँ
क्या नजरिया है। मैं तो कह रहा हूं शराब की दुकान परमानेंट ही बंद करो ना। एक्सटॉर्शन करने के एंगल से क्यों जाते हो?
क्यों कर रहे हैं जब
किसी का शोषण करने के लिए क्यों जाते हो?
वो हवा महल से आते हैं और आपके विधानसभा
क्या टारगेट है, क्या टारगेट है? और मैं तो कह रहा हूं कि ये बोल रहे हैं, किसी एक वीडियो में बोला बताते हैं कि शराब की दुकानें आदर्श नगर में चल रही है। अरे तो बंद कराओ ना भाई, सरकार आपकी है, रवि नैयर की खुद की बार चल रही है, बंद कराओ। सारे के सारे गलत धंधे करने वाले तो ये खुद ही हैं। ये खुद अभी दो दिन पहले एक बार का उद्घाटन करके आ रहे हैं। तो ये सिखाए नहीं, प्रशासन को बोले, प्रशासन को बोले कार्रवाई करे। और शराबबंदी के फेवर में है तो मैं इनके साथ हूं, शराबबंदी की बात करे और संपूर्ण शराबबंदी की बात करे।
उन्होंने जवाब दिया है कि वसूली को लेकर आप कह रहे हो, वो कह रहे हैं कि मैं उनके सामने सबूत पेश कर रखूंगा, उनके ही।
<laughs> मैं पेश करने लग गया तो उनको मुश्किल हो जाएगी। वो सबको मालूम है, उनका पुराना इतिहास भी मालूम है, पुराना नाम भी मालूम है। आज वो धर्मगुरु बने हुए, मैं ज़्यादा उनकी जो लिबास है उसका रिस्पेक्ट करता हूँ, तो ज़्यादा टीका टिप्पणी उस पर मैं करना नहीं चाहता। तो जनता को सब मालूम है, लोगों को सब मालूम।
उससे पहले आपसे भी अच्छा जुड़ाव रहा था, जो संपर्क पूरा पिछला से है तो उससे सब।
मेरे बहुत से जो मेरे साथी हैं, मिलने वाले हैं, उनसे इनके रिश्ते रहे हैं और बहुत अच्छे से परिचित रहे हैं, तो मैं भी इनका इतिहास जानता हूँ सारा।
ये हवा महल से विधायक हैं और आदर्श नगर में आकर इतना क्यों बवाल काट रहे हैं?
<laughs> ये तो आप उनसे पूछो कि आप हवा महल से हो, आदर्श नगर में आपका क्या लेना देना है? कभी आदर्श नगर पहुंच जाते हैं, ये कभी किशन पोल पहुंच जाते हैं। इसलिए कर रहे हैं कि इनको जो टिकट मिली ना, उसमें एक बहुत बड़ा कारण ये आदर्श नगर की कुछ गलियों में घूमे, वो भी बहुत बड़ा कारण रहा। ये थोड़े दिन और घूमेंगे, लोकसभा इलेक्शन तक घूमेंगे, उसके बाद कहीं घूमते नहीं नजर आएंगे। ये पहले पुराने मंदिरों में भी गए थे, अब वहां जाना बंद कर दिया, अब मंदिरों की जगह ही शराब की दुकानों में और दूसरी दुकानों में जा रहे हैं।
ये जो मीट शॉप पर कार्रवाई हो रही है, इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, ऐसा है, मैं लॉ एंड ऑर्डर का सपोर्ट करता हूँ। अगर कोई लीगैलिटी या लाइसेंस किसी के पास नहीं है तो मैं उनको भी कहना चाहता हूँ कि लाइसेंस ले लेवे। और अगर किसी तरह की कोई कानूनी प्रक्रिया अगर किसी दुकानदार ने फॉलो नहीं करी तो फॉलो कर लेनी चाहिए। और निगम प्रशासन से भी कहता हूँ कि जो लीगल फॉर्मेलिटीज अगर किसी के साथ लैकिंग है तो उसको समझा करके लीगल फॉर्मेलिटी पूरी कर ले, बजाय एक्सटॉर्शन करने के, बजाय बंद कराने के, बजाय उसका शोषण करने के, आप उसको लीगलिटी दायरे में ले लो ताकि सब काम सुचारू रूप से चल सके।
नेता प्रतिपक्ष कब बनेगा?
नेता प्रतिपक्ष बहुत जल्दी बनेगा। अभी सरकार में मुख्यमंत्री बनने में समय लग गया, फिर मंत्रिमंडल बनने में समय लग गया, फिर मंत्रियों के विभाग बढ़ने में समय लग गया, तो नेता प्रतिपक्ष की जरूरत तो अब पड़ेगी, पहली बार अब पड़ेगी, उससे पहले पहले मैं समझता हूँ कि नेता प्रतिपक्ष बन जाएंगे।
एक लोकसभा चुनाव को लेकर सवाल कर लेते हैं। भाजपा कहीं ना कहीं ग्राउंड पर नजर आ भी रही है, बैठ के कंटिन्यू कर रही है। कांग्रेस के बड़े नेता न्याय यात्रा पर निकल लिए।
जब न्याय की जरूरत हो तो न्याय यात्रा पे निकला जाता है और राहुल गांधी वहां न्याय यात्रा कर रहे हैं। और जैसे यहाँ अभी जिस तरह का आचरण हो रहा है शहर के अंदर, तो मुझे लगता है कि मुझे भी यहाँ एक न्याय यात्रा करनी पड़ेगी जयपुर शहर में। जो स्ट्रीट वेंडर है उन लोगों को साथ लेकर के, हा-, हाट, हाट बाजार वालों को साथ ले, साथ लेकर के, हटवाड़े वालों को साथ लेकर के, थड़ी ठेले वालों को साथ लेकर के, जिस जिस वर्ग का शोषण इन्होंने किया है दो तीन महीने के अंदर, उनमें एक भय और डर का माहौल है। उनके डर को खत्म करने के लिए न्याय यात्रा की जरूरत है, पूरे देश में जरूरत है। और कोई बड़ी बात नहीं कि बहुत जल्दी इस न्याय यात्रा की शुरुआत मैं जयपुर में भी करूं।
बवाली बाबा को rajasthan Tak के जरिए क्या कहेंगे? दो लाइनें बता दी उन्होंने।
मैं तो अपनी बात करता हूँ, किसी की कटाक्ष करने में मेरे को मजा नहीं आता। अपनी लाइन खींचने में विश्वास रखता हूँ। मैं ऐसा समझता हूँ कि हमें जिन जो भी विधायक चुन के आए हैं उनको आम आदमी का, गरीब आदमी के हितों का ध्यान रखना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया रफीक खान साहब, आदर्श नगर से विधायक हैं। बेबाक है लेकिन कुछ बातें छुपा लेते हैं और छुपी हुई बातों में बहुत कुछ बयां होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब खुद को बवाली बाबा बालमुकुंद आचार्य कहते हैं और अचानक मीट की शॉप पर पहुंच जाते हैं, बवाल काटते हैं, वीडियो खुद ही जारी करवाते हैं, शराब के ठेकों पर पहुंच जाते हैं, उस पर खुद ही वीडियो जारी करवाते हैं, उधर हटवाड़ा में पहुंच जाते हैं तो फिर रफीक खान साहब का जो विधानसभा क्षेत्र है वहां जाकर जब बवाल काटते हैं तो साहब खुद वहां पर पहुंच जाते हैं और बोलते हैं यहाँ क्या काम है।